अलो फ्रेंट्स मैं तनीका सन्वाल आपका अपने यूटिब चैनल में साविद करती हूं सभी को मेरा परणाम मैं अपने ब्लॉग की स्टार्डिंग कर दी हूं अभी बज़ें सुवे के ग्यारा और आज विस्तु कर्मा पूजा है तो हम लोग अपने गाडियां की गाडिय मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है रात से बारिस ही रगी है ताले वाइटी को दोईंगे फिर बुलट और नीदी तो हमारी वैसे ही दूल जा रही है वह बार बारिस में खड़ी है तो हम हर साल विस्तु कर्मा में इनकी पूजा करते हैं आज लोग की पूजा करते हैं ऐ आप मेरे साथ मेरी ब्लॉग में आए यह देखे ममीन की पूजा कर रही है यह देखे हमारी ब्लू लुकी भी पूजा हो रही है यह घर से बाहर कड़ी तो इसलिए रोज ना आ रही है यह ज़िस अब हम जा रहे हैं थोड़ा पाहड़ों की तरह बारी बहुत तो फाहड़ों का वसम बहुत अच्छा होगा मेरे बेटे ने बहुत ज़्यादा जिद कर रह जो चलिए खुमने चलिए अ कर इसके बापा आए तो बस यहीं की सब्सक्राइव ने चलो बने एगा आपने रेगे को जाय रहे हैं हए पाहड़ों के चलेंगे खना क्वले किसा ढलवाना फ्रुटा ने बरे को इन तो लेना है तो आपको दिखाती है तनी बारी सोड़ीय झाल झाल अब हम हल दाली पर अपना काम ने पूरा करके आगे हैं अब हम जा रहे हैं पहाडों की तरह थोड़ा प्यादा उपर तो नहीं जाएंगी क्योंकि बारिस भी हो रही है यहां का मौसम देखिए वह उपर देखिए कैसे बादल गिरे हुए हैं सारी पुरा काला हो रहा है तरह हैं सारी काला है कैसे तुझी से दिल ने लगा है कोई रब्बा ने तुझे को बना है ने तरदी है उसने की हालिती जोरिया काजल की सियाही से लिखी है तुने जाने कितनों की लब स्टोरिया के सर्या तेरा इश्क है प्यार रंडी जाओ जो मैं हाथ लगाओं दिंबी थे सारा तेरी फिक्र में रहे में सारी तेरी खेर मना हूँ शिवा इशा का मतलब जानते है तो बार्वादी अब शिवा का साथ बार्वादी ने ती कि तो पत जड़के मौसं में थी रंगी चनारों जैसी जनके सन्ना तो में तू वी राके तारों जैसी जैसे बादोलों का वीव कितना प्यारा लगा जब हो पाड़ों के बीस से इतला माता मंदिर आगी हमारा जै हो मातरा ने कि चुक्त रंगी उनके तो यहां पाड़ों का वीव बहुत अच्छा होते हैं कैसा या तेरा इस्टिया कि आश्यां पापा क्या आपक्ट आए तो यहीं है यहीं है यहीं है आपाड़ों में अजैसे आफिए दो देखे हुड रहा है इतना द्यारब फाडों की भीस से दूज ग्लगा इतना द्यारप लिए ग्लमाट्स वहाँ पाडो की भीस से कर्दो डदो करना कि दूदर में दूदर यह फाड़ायद सो देखिये ब्हुलीजे जाद से वहाला ज़ंगल है? हुट मुष्पलाब करें सब्सक्राइड में छा रहे हैं मैगी पॉइंट कहां चा रहे हैं वाद ही हाती केल मेगी बाद तरहु है अजया यह है पर पर इस हांने कि यह रलнуться का दो प्रशिकों केला यंज निए कहे हैं आईएगा आप लोग कभी काडगुदाम रानी बाग आके आपने मैगी पॉइंट नहीं तो फिर मज़ा नहीं आएगा हम अक्सरों से वहां जाते रहते हैं क्योंकि मेरे हजबन को वहां अच्छा लगता है और यह कॉलेज के टैम से वहां जाते हैं तो बस जब भी आएंगे तो मैगी पॉइंट तो हमें जाना ही है चाहिए हम दिन में जाए यह रात किसमें जाएं आप यह देखिए कैसा हो रहा है हम जाए हम जाए हम जाए हम जोड़े मेरे बेटे का दील भी रख दिया हमने फिप भूमने चलो भूमने चलो पैस अच्छा मैं की पॉंट से अच्छा हुआ कुछ भी नहीं था क्योंकि वह घर की पास में भी था और हमारा घूमना भी हो कर लिया और हम गए भी नहीं थे कबसे हमां दोनों इने साथ में टाइम इस्टेंड भी कर लिया इस तरह है हम लोग पहुंच गए मैंगी पॉइंट पर लिखाई है पांडे जी की मैंगी तरस हम जाते हैं फिर हम आप लिखाएंगे अंदर बने रहे देखिए जाते हैं मैंगे कोफिए जैंट लिखाई वहां पॉपिति प क्रेया, मैंगे क्यांटान की और हमकरे जाते संसुक्य एं इस हैं जातो हम उसका वी ओक्यक्वर सुल देक्वर गासध की इसको भी से वोस्त शॉतों पॉप्य सब्सिखिक कर देख़ा आप अपनाद से एयर से अभी हम और जाते हैं लेकिन जैसे कि मैंने बताया आजी मेरे हैस्बंड का हभीक है तो इसलिए अभी हमें घर पे जाके खाना बनाना है इनका फास्ट इनने कुछ खाया नहीं है तो इसलिए हम चले गए और अब तो भी बजने वाले हैं हम इतना सा थोड़ा सा घूमने आई इसमें मेरे बेटे का मन भी रह गया और हमारा भी घूमना थोड़ा सा आउप्टिंग होगी हमें बहुत कम चांस मिलता थोड़ा बहार निकलने को लेकिन जब भी मेरे हैसबर नाते हैं तो हम लोग जाते ही हैं बहार कि हम उस समय दुसरे रास्ते से गए भी मिताल्स और अभी है हम मुझे हमें अंदर से सौर्ट रास्ते से लेके आ रहे हैं जंगली जंगल कि देखिए संगे देखिए हमेटी ओपिस नीचे अज़नार आपकर देखाना आप अंधान रहाएं अंगंद के पहार रहा है यह देकिए पहार मज़ा आजाता है अब हम लोग घर को जा रहे हैं और हमें खाना भी बनाना है और जाके इनका हवीख है और कल मेरे सुस्तुल जी का सराद है इस वज़े से नहीं तो हम ठोड़ा उबर तक लोड़ जाते हैं मैं यह मेरा तीसरा व्लॉग है वैसे तो मैंने अभी तक जादा व्लॉग की नहीं है थोड़ी सौट वीडियो डाली हुई है आप लोगों मेरे व्लॉग में बने मिज़े सस्क्राइब करा उसके लिए बहुत ज्यादा धन्यवाद और मेरे साथ ऐसे ही बने रही है मेरे व्ल अब हम लोग घर को जा रहे हैं